हेलो दोस्तों, INVESTFOREVER में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और इस वीडियो में जैसे कि आपने थंबनेल में देख लिया, हम बात करने वाले हैं SECURITIESSTOCKS के रिलेटेड। SECURITIESSTOCKS का मतलब क्या होता है? SECURITIESSTOCKS का सिंपल सा मतलब होता है वो कंपनी जो यहाँ मार्केट में, STOCK MARKET में यहाँ पर डील करती हुई दिखाई देती है, जो ट्रेडिंग करती हुई दिखाई देती है, जहाँ पर डीमैट आप अकाउंट ओपन करा सकते हैं। डीमैट अकाउंट ओपन कराने के बाद आप वहाँ पर STOCK MARKET में काम करते हैं। तो उन कंपनी से रिलेटेड बात करेंगे तो देखिए बहुत सारी कंपनीज मार्केट में लिस्ट है, बट हम बात करने वाले ऐसी कंपनी जो सौ रुपए से भी कम में यहाँ पर लिस्ट है, तो उनमें से चार कंपनी से रिलेटेड बातें करेंगे, क्या अच्छा लगता है क्या अच्छा नहीं लगता उससे रिलेटेड बातें करेंगे। तो आइए वीडियो की तरफ चलते हैं। बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े आपसे रिक्वेस्ट करूंगा हमारे चैनल INVESTFOREVER को सब्सक्राइब कर लीजिए, शेयर करें फैमिली फ्रेंड्स के साथ, ताकि इस तरह की वीडियो आपको डेली बेसिस में मिलती रहे। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल पैसा खुद की स्टडी जरूर कर लीजिएगा। एज वेल एज यहाँ पर सिखाया जाता है और सीखने का कोई पैसा नहीं है। सिंपल आपसे एक रिक्वेस्ट है इसके रिगार्डिंग कि हम बड़ी मेहनत से आपके लिए वीडियो बनाते हैं, तो जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा हमें सब्सक्राइब करिए और दूसरों के साथ अगर आप सब्सक्राइबर हैं तो शेयर करिए और लाइक, जो भी वीडियो आप देख रहे हैं तो मोस्टली सारी वीडियो देखिए, कुछ ना कुछ नॉलेज डेफिनेटली मिलेगी, क्योंकि कुछ ना कुछ उसमें एडिशनल होता ही है। और वीडियो को लाइक कर, लाइक जरूर कर दीजिए। तो आइए वीडियो की तरफ चलते हैं। और एक चीज़ और, अगर आपको हमारी फाइनेंशियल सर्विसेज चाहिए तो यहाँ पर आप हमें कॉन्टेक्ट कर सकते हैं और कोई क्वेरीज है तो कमेंट कर सकते हैं। तो आइए वीडियो की तरफ चलते हैं। तो चार स्टॉक से रिलेटेड बातें करेंगे। तो चारों स्टॉक से रिलेटेड बातें करने का मतलब क्या है? चारों स्टॉक से रिलेटेड बातें करने का मतलब सिंपल ये है कि देखिए सौ रुपए से कम के स्टॉक्स है। सौ रुपए से कम के स्टॉक्स में क्या होता है कि जो छोटे लोग, जो बड़े-बड़े लोग होते हैं वो ऐसे स्टॉक्स को टारगेट करते हैं और फिर जब अपनी मर्जी के हिसाब से जितना चाहे उतना भगा लेते हैं। तो इसलिए इन स्टॉक से रिलेटेड बातें करेंगे। सिक्योरिटीज का मतलब मैंने आपको बता दिया, STOCK MARKET ब्रोकिंग से रिलेटेड ये कंपनियां होंगी। मार्केट कैप की अब सबसे पहला नाम है IIFL SECURITIES। तो यहाँ पर देख सकते हैं market cap small cap company है, डेट फ्री लगभग कंपनी अठारह परसेंट का रेट है। आर ओ सी आर ओ ई अच्छा है, पी रेशियो काफी कम है, दो का फेस वैल्यू भी है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करें तो कम यहाँ पर देख सकते हैं दो हज़ार उन्नीस में शेयर आया था, उसके बाद से एक अच्छी खासी रैली और अभी एक कंसोलिडेशन फेज में चल रहा है। यहाँ पर देखेंगे दो हज़ार अठारह से तो देखिए एक कंसिस्टेंट ग्रोथ थी, उसके बाद पेंडेमिक आया तो थोड़ा कम हो गया, बट उसके बाद दोबारा यहाँ पर चीजें अच्छी खासी होती हुई नजर आई और अभी की जो सेल्स है वो हाईएस्ट एवर सेल्स है। नेट प्रॉफिट भी देखेंगे तो यहाँ पर हाईएस्ट एवर तो नहीं कहेंगे, बट फिर भी अच्छा, हाँ यहाँ पर हाईएस्ट एवर ही एक तरीके से कह दीजिए। क्यों? क्योंकि अगर देखिए यहाँ पर वन ट्वेंटी फाइव दिखा रहा है, बट one point twenty five other income की वजह से है और किसी की वजह से नहीं है। बट यहाँ पर अगर हम देखें ऑपरेटिंग प्रॉफिट तो हाईएस्ट एवर है और बिना अदर इनकम के। तो यहाँ पर देख सकते हैं yearly as well as quarterly base पे हाईएस्ट एवर यहाँ पर रिजल्ट आया है। और हमेशा मैं बताता हूँ जब भी ईयरली क्वार्टरली बेस पे रिजल्ट अच्छे आते हैं तो चीजें नीचे अगर आती है तो वो एक अपॉर्चुनिटी होती है खरीदने का। ईयरली बेसिस पे अच्छी खासी ग्रोथ है, रिजर्व्स अच्छे खासे है, बोरोइंग कम होती हुई नजर आ रही है। यहाँ पर अगर हम बात कर रहे हैं प्रमोटर्स की होल्डिंग अच्छी खासी है, एफ ने होल्डिंग बढ़ाई है, डीएस ने थोड़ी सी बेची है और यहाँ पर पब्लिक की होल्डिंग भी अच्छी खासी है। यहाँ पर देखिए 48 में से अगर हम बात करें तो तीस बत्तीस परसेंट की हिस्सेदारी तो यहीं ले रखी है, तो सोलह सत्रह परसेंट की हिस्सेदारी रिटेल पब्लिक के पास है। और चार्ट पैटर्न की बात करें तो चार्ट पैटर्न काफी बेहतरीन है। अगर हम यहाँ पर इसके लो लेवल यहाँ पर भी देखते हैं कि यहाँ तक अगर पहुंचता है तो देखिए सत्ताईस परसेंट के रिटर्न आते हैं। और इसकी ऑल टाइम हाई की बात करें तो इसके ऑल टाइम हाई तक अगर ये शेयर पहुंचता है तो चालीस परसेंट के रिटर्न हमें मिलते हुए दिखाई दे रहे हैं। एज वेल एज देखिए सर ये तो ये जो रिटर्न है सत्ताईस परसेंट और तीस परसेंट ये जो तीन से छह महीने के अंदर अंदर मिल जाएंगे। बट कंपनी के अगर एक बार और अच्छे खासे रिजल्ट दिखा दिए तो यहाँ पर देखिए कंपनी एक यहाँ पर काफी टाइम से एक कंसोलिडेशन फेज में चल रही है और जब ये कंसोलिडेशन फेज पूरा हो जाएगा इसका थोड़ा सा और यहाँ पर, तो यहाँ पर चीजें और ऊपर निकलती हुई नजर आएगी। और यहाँ पर इस चार्ट पैटर्न यहाँ एक कप और हैंडल बनता हुआ नजर आ रहा है और इस कप विद हैंडल पैटर्न के हिसाब से जो टारगेट नजर आ रहे हैं ना वो नजर आ रहे हैं वन फिफ्टी फाइव रुपीज के, और जो कि कितने परसेंट के टारगेट होते हैं जो कि अच्छे खासे आपके टारगेट नजर आते हैं लगभग 69-70% के, तो अच्छा खासा पैसा यहाँ बन सकता है। तो इसकी तरफ ध्यान दीजिए क्योंकि जब ये चीजें चलनी शुरू होती है ना तो यहाँ पर अपर सर्किट दस दस परसेंट सीधे भागती हुई नजर आती है। सबसे पहला स्टॉक ये था। इसके बाद बात करेंगे GEOJIT FINANCIAL सर्विसेज। सेम काम ये भी फाइनेंस के सेक्टर में ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है। पंद्रह परसेंट का डेट है, उनतीस बाईस का आर ओ सी आर ओ ई है, बारह का पी ए, एक सौ तीन से करेक्ट होकर शेयर यहाँ पर आता हुआ दिखाई दे रहा है। और यहाँ पर बात करेंगे इंटरेस्टिंग वैल्यू 82 है, उससे भी नीचे यहाँ पर ये चलता हुआ नजर आ रहा है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करें तो मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखिए इसके हर्डल्स वाले हैं, तो इसमें थोड़ा सा कॉशियस रहना है। यहाँ पर इस इसे मैं मैंने लिया है बट ये मेरा फेवरेट नहीं है, ना ही यहाँ पर इस शेयर को खरीदने की मैं रिकमेंडेशन दूंगा, बट कम है। बट इसके रिजल्ट देखेंगे तो इसके रिजल्ट सेल्स देखिए इस बार की हाईएस्ट एवर थी और प्रॉफिट भी देखेंगे तो ईयरली क्वार्टरली बेस पे यहाँ पर प्रॉफिट ज़्यादा था, हाईएस्ट एवर आता हुआ दिखाई दिया है और पिछले बारह क्वार्टर का हाईएस्ट एवर प्रॉफिट है। तो ये चीज़ें इसे थोड़ी सी अलग कर रही है धीरे धीरे। और यहाँ पर सेल्स की बात करें तो देख सकते हैं यहाँ पर सेल्स कंसिस्टेंसी में यहाँ पर बढ़ती हुई नजर आ रही है। नेट प्रॉफिट यहाँ पर अच्छा खासा बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, हाईएस्ट एवर नेट प्रॉफिट है। सेल्स बढ़ रही है, बोरोइंग 95 करोड़ की है, इन्वेस्टमेंट 17 करोड़ की है, कैश भी अच्छा खासा है, आरओसी अच्छी खासी है, प्रमोटर्स की होल्डिंग 62.11% है, थोड़ी सी हिस्सेदारी कम हुई है, एफआईएस ने थोड़ी सी हिस्सेदारी बढ़ाई है, डीआईएस है नहीं। और पब्लिक की बात करें, पब्लिक में इस 36% के बस इसमें से भी राकेश झुनझुनवाला सर की हिस्सेदारी अगर आप देखेंगे तो आपको पता चलेगी 7.56% की हिस्सेदारी इनके पास है। तो यहाँ पर अच्छी खासी हिस्सेदारी अलग अलग लोगों के पास भी है। तो अगर हम बात करें जियोजीत फाइनेंशियल्स के चार्ट पैटर्न की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जियोजीत फाइनेंशियल सर्विसेज, यहाँ पर इसका चार्ट पैटर्न ओपन हो गया है। तो यहाँ पर बात करें तो देखिए ऊपर के लेवल पे यहाँ पर सपोर्ट, फिर नीचे रेजिस्टेंस यहाँ पर, एक रेजिस्टेंस यहाँ पर, फिर यहाँ पर, फिर यहाँ पर, तो तीन चार बार रेजिस्टेंस ले चुका है और एक ही जगह पर ये बार बार यहाँ पर ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है और कंसोलिडेशन करता हुआ दिखाई दे रहा है। नीचे के लेवल की बात करें तो यहाँ पर देखिए आ सकता है जो कि बहुत मुश्किल है कि ये मार्केट गिरेगी तो आ सकता है, अदरवाइज यहाँ से देखिए चीज़ें ऊपर जाती हुई दिखाई दे रही है और चीज़ें जब ऊपर जाती हुई दिखाई देती है तो चीज़ें यहाँ पर टारगेट बनाती हुई दिखाई देती है। इसके अगर मैं आपको टारगेट की बात बताऊँ तो यहाँ पर ये टारगेट आता हुआ दिखाई दे रहा है वन से फोर्टी सेवन रुपीज़ का, जो कि एक शायद लंबा टारगेट होता हुआ दिखाई दे रहा है। देखिए हाँ, तो ये यहाँ पर बनता हुआ दिखाई दे रहा है एक target cup cup with handle pattern, यहाँ पर इस वजह से ये टारगेट आ रहा है। बट स्मॉल मैं ज़्यादा लंबे टाइम की बात नहीं करूंगा, मैं बात करूंगा शॉर्ट टर्म की। तो देखिए यहाँ पर एक कप और हैंडल बनाता हुआ दिखाई दे रहा है। इसके अलावा यहाँ पर सिंपल मैं यहाँ पर आपको टारगेट दिखा देता हूँ कि सबसे पहला टारगेट तो यही है जो 21 और 22% के रिटर्न यहाँ पर आते हुए दिखाई दे रहे हैं, जो कि 89 रुपीज़ पे है। उसके बाद की अगर बात करें तो एक सौ एक रुपये पे शेयर जा सकता है 38। इसके बाद अगर चीज़ें रिजल्ट अच्छे आए, सब कुछ अच्छा आया तो ये चीज़ें ऊपर जाती हुई दिखाई देगी। तो एक से दो महीने के अंदर अंदर 22% और रिजल्ट अच्छा आया तो ये 38% और भी बेहतर और सबसे अच्छे ज़्यादा रिजल्ट आए तो थोड़ा सा टाइम और दे दीजिएगा, कंसोलिडेट करके चीज़ें यहाँ तक भी पहुँचती हुई नजर आएगी। इसके बाद बात करते हैं सब मेरी favourite S M C global services, काफ़ी बेहतरीन कंपनी है, बहुत ज़्यादा ब्रांचेज है all around India. R O C R O E sixteen thirteen का है, अभी ये डी लिस्ट होती हुई दिखाई दी है। 36% का डेट भी है, 863 करोड़ रुपए का मार्केट कैप है। 110 से यहाँ पर करेक्ट होकर 76 पे और दो के फेस वैल्यू पे एक कंपनी आती हुई दिखाई दे रही है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देख सकते हैं किस तरीके से हर्डल्स और एक कंसोलिडेशन फेज में ही ये शेयर चल रहा है, ये समझ सकते हैं। सेल्स की बात करें, इस बार की जो सेल्स है वो हाईएस्ट एवर है पिछले बारह क्वार्टर की, और नेट प्रॉफिट की बात करें वो भी हाईएस्ट एवर है। तो ईयरली क्वार्टरली बेसिस पे हाईएस्ट एवर नंबर्स आ रहे हैं, as well as yearly basis पे भी यहाँ पर ग्रोथ देख सकते हैं, कंपनी की ग्रोथ अच्छी खासी है। जो घाटे में चल रही थी कंपनी हाईएस्ट एवर ने यहाँ पर प्रॉफिट आ रहा है। रिजर्व्स की बात करें, अच्छे खासे रिजर्व है, बोरिंग यहाँ पर कम होती दिखाई दे रही है, इन्वेस्टमेंट कंपनी का अच्छा खासा है। इसके अलावा कैश भी कैश फ्लो बेहतरीन है, तो कंपनी ऐसी जो कैश रिच कंपनी होती है उनमें बोनस भी बहुत जल्दी मिलता हुआ दिखाई देता है। शेयर होल्डिंग पैटर्न देख सकते हैं एज it is है 62.33। एफ I S की होल्डिंग कोई नहीं है, जिस दिन एफ I S की होल्डिंग आ गई तो शेयर और ज़्यादा जूम होता हुआ दिखाई देगा। गवर्नमेंट थोड़ी सी है और पब्लिक की बात करें 37 में से यहाँ पर देखिए छोटे यहाँ पर बहुत सारे अगर बात करें यहाँ पर कंपनीज ने हिस्सेदारी यहाँ पर खरीद रखी है, तो यहाँ पर भी ये शेयर काफी बेहतरीन नजर आता है। हाईएस्ट एवर नंबर्स आते हुए दिखाई दे रहे हैं। जब हाईएस्ट एवर यहाँ पर नंबर आते हुए दिखाई दे रहे हैं तो चीजें भी अच्छी होती हुई दिखाई दे रही है। और इसके बाद चीज यहाँ पर शेयर का नीचे आ जाना तो ये चीज बताती है कि यहाँ पर शेयर अच्छा खासा भागेगा। जब रिजल्ट आए थे शेयर यहाँ पर भागता हुआ दिखाई दिया था, 86 तक गया था, उसके बाद दोबारा नीचे जस्ट because market में प्रेशर था तो नीचे आया। अगेन शेयर यहाँ पर सबसे पहला टारगेट तो 86 रुपीज का है, बट 86 पे यहाँ पर चीजें रुकती हुई दिखाई नहीं दे रही। यहाँ पर चीजें यहाँ पर पहला टारगेट मैं अगर मैं आप बात करूं तो सूनर और लेटर यहाँ पर आता हुआ दिखाई देगा, जो कि लगभग 36% के यहाँ पर टारगेट होते हैं। तो बाइंग सेलिंग की यहाँ पर भी रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर और खुद की स्टडी करके ही यहाँ पर कोई भी पोजीशन लीजिएगा। अब बात कर लेते हैं लास्ट बट not least एक और कंपनी की जिसका नाम है Sorry, Aditya Birla money. Aditya Birla money आपको पता ही है, बिरला ग्रुप की एक बेहतरीन कंपनी है। अठारह के P, R O C, R O E बारह उनतालीस, डेट यहाँ पर काफी ज्यादा है। डेट कुछ रीजन की वजह से भी हो सकता है, तो इस चीज को भी याद रखिएगा। हाई 88 का बनाया था, उसके बाद से एक लंबा कंसोलिडेशन अगर मैं आपको दिखाऊं, मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देख सकते हैं, बहुत बीच में हर्डल्स आते रहते हैं, बट जिस तरीके के अभी कंपनी परफॉर्म कर रही है तो इसमें हमें बिलीव कर सकते हैं इस कंपनी पे। और यहाँ पर देखें तो एक जो यहाँ पर 16 जून के लेवल पे ही ये कंपनी चलती हुई दिखाई दे रही है। आज के दिन भी अच्छा खासा इसने परफॉर्म किया है। क्वार्टरली रिजल्ट्स की बात करें तो यहाँ पर देखिए कंसिस्टेंटली बेस पे यहाँ पर अच्छे खासे नंबर दिखा रहा है। Net profit yearly quarterly base पे हाईएस्ट एवर आ रही है, सेल्स हाईएस्ट एवर आ रही है। और ईयरली बेसिस की बात करें तो देखिए कंपनी यहाँ पर बहत्तर करोड़ से 208 करोड़ का highest ever sales, net profit जो घाटे में था अभी 20 करोड़ का हाईएस्ट एवर प्रॉफिट, रिजर्व्स बढ़ रहे हैं, बोरोइंग भी यहाँ पर बढ़ती हुई नजर आ रही है। ओके, तो यही सारे रीजन है कि बोरोइंग की वजह से अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो इनका इंटरेस्ट ज़्यादा पे करना पड़ रहा है, जिसकी वजह से प्रॉफिट में थोड़ा सा असर आ रहा है, but still company highest ever पे यहाँ पर चल रही है। कैश फ्लो जो भी पैसा आता है यहाँ पर नेगेटिव में यहाँ पर अभी दिखाई दे रहा है। और यहाँ पर आर ओ सी यहाँ पर 13 के आसपास की है, प्रमोटर्स की होल्डिंग 73.7 है, थोड़ी सी हिस्सेदारी कम करी है, बट यहाँ पर एफ आई ने थोड़ी सी हिस्सेदारी शायद 0.01% की बढ़ाई है। और यहाँ पर पब्लिक की भी हिस्सेदारी 26% है। ये शेयर देखिए हाईएस्ट एवर नंबर दिखा रहा है बार बार। ओके, अच्छा खासा यहाँ पर इंटरेस्ट पे कर रहा है, बट स्टिल कंपनी यहाँ पर प्रॉफिट में आ रही है। और यहाँ पर एक राउंडिंग बॉटम बनता हुआ दिखाई दे रहा है, जिसके टारगेट 88 आते हैं सबसे पहले। और दूसरे टारगेट की बात करें तो यहाँ पर एक कप विद हैंडल पैटर्न भी बनता हुआ नजर आ रहा है, कप के रिवर्स हेड एंड शोल्डर बनता हुआ नजर आ रहा है, जिसके टारगेट की बात करें, जिसके टारगेट हम यहाँ पर देखेंगे तो ये आते हैं 164 के। तो यहाँ पर देखेंगे 64 पे शेयर चल रहा है, लगभग 100 रुपए ऊपर के टारगेट आ रहे हैं, जो कि एक छोटे मोटे टारगेट नहीं, बहुत बड़े टारगेट होते हैं, जिसका अगर मैं आपको बताऊं कितने परसेंट के टारगेट आते हैं तो 152% के टारगेट आते हैं। बट इतने लंबे टारगेट की बात नहीं करेंगे, एक छोटे टारगेट की बात करेंगे 90 रुपीज के आसपास की। तो इसके यहाँ पर एग्जिट करने की सलाह होगी। इसके बाद अगर अच्छे रिजल्ट आते हैं तो चीजें और ज्यादा बढ़ती हुई दिखाई देगी। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करिएगा, जितना हो सके हमें सपोर्ट करने की कोशिश करिएगा। इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट करिए, हमसे कांटेक्ट करने के लिए इस नंबर को सेव कर लीजिए। So thank you so much, God bless.